करीना कपूर खान और सैफली खान कॉंट्रोवर्सी में फस्ते हुए नजर आ रही है और ऐसा किसी फिल्म की वज़ह से नहीं ऐसा किसी फिल्म के नाम की वज़ह से नहीं बलकि उनके दूसरे बेटे का नाम सामने आ गया है जिसकी वज़ह से अब लोग उन्हें ट्रोल कर रही है पुखता तोर पर तो जानकारी नहीं आई है किसी ने ओफीशल एलान नहीं किया है लेकिन दोनों स्टार्स के एक बहुत ज्यादा करीबी ने इस बात का खुलासा किया है कि दूसरे बेटे का नाम जहांगीर रखा गया है पहले बेटे का नाम जब तैमूर रखा गया था कोई याद होगा कितना बवाल हुआ था लोगों ने कितना ट्रोल किया था यहां तक की सैफ अलिखान के मुसलमान होने तक पर सवाल उठा दिये गये थे कहा गया था कि जानबूच के देश को बाटने के लिए और पूट डालने के लिए इस तरह के नाम की घोशना की गई है बहुत बवाल हुआ लेकिन करीना और सैफ अपने बच्चे के नाम पर अडिग रहे तैमूर ही उसका नाम रखा गया अब ख़बर मिल रही है कि दूसरे बेटे जिसको प्यार से जे बुलाय जा रहा था उसका नाम जहांगीर रखा गया है जैसा मैंने कहा ओफिशल तौर पर अइलान नहीं हुआ है लेकिन एक बहुत करीबी सूत्र ने बताया है कि जल्द ही ओफिशल अइलान भी हो सकता है नाम की घोशना हो सकती है एक बहुत ज्यादा खास सदस्य है इनके परिवार का जिसने एक बकायदा लीडिंग वेबसाइट से बाचीत करते हुए कहा बच्चा सैफ और करीना का है ऐसे में नाम रखने का अधिकार भी उनहीं का है हमें ना तो सैफ करीना के बड़े बेटे का नाम तैमूर रखे जाने पर कोई अतरास था और ना छोटे बेटे का नाम जहांगीर रखने पर उन्होंने कहा वैसे भी तैमूर के घर का नाम टिम्टिम है जो बड़ा खुबसूरत है चोटे बेटे का नाम जे है अफिशली अब जहांगीर है ऐसे में हम इस नाम से भी कोई दिक्कत नहीं रखते हैं परिवार के सदस्य ने कहा सैफ जिस धर्म से तालूक रखते हैं उस धर्म का नाम रखने की उन्हें पूरी इजाज़त है बेटा उन दोनों का है ऐसे में उन दोनों को ही इसकी अधिकारिक घोशना करनी चाहिए तो अच्छा है मैं अभी समस्ते पर कोई कोट नहीं करना चाह बता दें आपको सोमवार को लगातार कयास लगते रहे कि आखिर क्या एलान होगा और ये कयास तब से शुरू हुए जब करीना की जो किताब है प्रेगनेंसी बाइबल उसके पन्ने पर छोटे बेटे की फोटो के नीचे जहांगीर लिखा पाए गया उसके बात से ही ये ख जाते चले मुगल बादशा अकबर के बेटे सलीम का ही नाम जहांगीर था जहांगीर एक पार्सी शब्द जिसका मतलब होता है दुनिया पर राज करने वाला तो जहांगीर हो सकता है करीना के दूसरे बेटे का नाम उफिशल तौर पर भी एलान कर दिया जाए आप बताए इस पूरी खबर पर आपका क्या कहना है